हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आप सबकी दुआओं से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए जी, आज की वीडियो में बात होगी एक फेक औरत और घटिया औरत के बारे में जिसका नाम है सलमा बानो। और एक्चुअल में ये उसका नाम है भी या नहीं है ये भी हम लोग नहीं जानते, because वो एक फ्रॉड केस है और फ्रॉड लेडी है। क्योंकि अभी लेडी का नाम रखा है तो भाई लेडी ही बोलेंगे, एंड अदरवाइज वो मे भी हो सकता है वो लेडी भी ना हो, है ना। तो चलिए फिलहाल उसके कारनामों का वखान हम यहाँ पर करेंगे और उसकी असलियत थोड़ा सा आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। पता तो बहुत कुछ चला है, लेकिन चलिए फिलहाल तो जितना हमें आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचानी है उतनी ही पहुंचाएंगे। आ, कल आप लोगों ने एक चीज़ देखी होगी, मैं भी बहुत सारे लोगों ने देख ली होगी और कई लोगों को नहीं भी पता होगा कि ये जो मोहतरमा है सलमा बानो, आ, ये समझ लो हमारी थर्ड चाची बनने वाली थी या फिर बन सकती थी, आ, लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं होने वाला, because इसकी जो असलियत है वो सामने आ चुकी है पब्लिक के। आ, पब्लिक के तो खैर नहीं आई है, लेकिन अब आ जाएगी। तो बात क्या हुई है ना कि इस औरत ने हमारे जो चाचा हैं, जो हमारे चाचा जान हैं रंटाक शेख, उनको अपने जाल में फंसाया, उनको झांसे में लिया। अब ये बात मैं क्यों कह रही हूँ ये भी मैं आप लोगों को बताती हूँ। चलिए जी, आ, पहले तो हम हम लोग इसको जानते भी नहीं थे। हमने इसको कैसे जाना, हमने जाना इसको चाचा की स्टोरी से कि भाई चाचा इसके साथ स्टोरीज वगैरह डाल रहा है या वीडियोस वगैरह जो भी चाचा की थी उसके साथ ये ड्यूट कर रही थी मैडम। तो आ, इसने मोहतरमा ने अपने अकाउंट में ये स्टोरी लगाई थी कि भाई मेरे साथ कोई ड्यूट करना चाहता है तो कर सकता है, समथिंग कुछ ऐसा। तो चाचा ने सोचा चलो जी उसके फॉलोअर्स भी अच्छे थे तो चलिए भी कर लेते हैं ड्यूट। तो चाचा ने किया। ड्यूट करने के साथ साथ मतलब इन लोगों की आपस में बातचीत भी होने लगी, सब कुछ होने लगा। लेकिन कुछ टाइम बातचीत करने के बाद ही आ, मतलब हाँ आपने आपने देखा भी होगा बीच में का, काफ़ी सारी चीज़ें हुई। ये इतने गंदे गंदे मैसेज करने लगी, message in the sense story वगैरह लगा के डालने लगी, इस पहले सत्तानी के लिए, उसके बाद चाचा के लिए कि भाई चाचा को बहुत प्यार करती है, चाचा के बिना ये रह नहीं सकती, और भी बहुत सारी चीज़ें इसने की हैं। तो एक बार मुझे ये चीज़ समझ नहीं आई कि भाई Chacha ko Badnam Krne Wali ये जो औरत है, इसने अपनी आईडी में जो चाचा की एक वीडियो डाली है जिसमें चाचा अपना घर दिखा रहा है, हाँ उसमें थोड़ा सा चाचा ने शर्ट नहीं पहनी है भाई, कपड़े ऊपर वाले नहीं पहने, हाँ नीचे लुंगी जरूर पहनी थी चाचा ने। तो वो वीडियो वायरल करके ये औरत जताना क्या चाहती है कि मतलब सामने वाला इंसान गंदा है और मैं बहुत अच्छी हूँ, मैं बहुत सच्ची हूँ। तो ये जो औरत बोलती है कि ये वीडियो मेरी बेटी को, अनम को भेजी थी आ, उसने, ये बात सरासर झूठ है। ये ये वीडियो जो है वो सलमा बानो को ही भेजी गई थी, सलमा बानो को ही भेजी थी। और क्यों भेजी थी ये भी वो जानती है बहुत अच्छे तरीके से, because कुछ ना कुछ तो तुमने ऐसा बोला होगा ना कि चाचा बेचारे को वीडियो बना के भेजनी पड़ी है ना। तो बहुत सारी चीजें थी। खैर चलो, चाचा ने वीडियो बना के तो भेज के ये तो प्रूफ कर दिया कि भाई जो वो सोच रही है वैसा कुछ नहीं है। लेकिन इस औरत ने जब इसका काम नहीं बनाना चाचा से, अब काम कौन सा नहीं बना ये भी आने वाले टाइम में आप लोगों को पता चल जाएगा कि जब इस औरत का काम नहीं बना तो इस औरत ने क्या किया, Chacha ko ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया और चाचा की वीडियो भी वायरल कर दी कि देखो मैं तो मेरी मतलब अपनी बेटी के नाम से है, जबकि ये तीन चार आईडी जितनी भी है ना, चाहे यास्मीन हो, चाहे अनम हो, चाहे ताशु हो, है ना, बहुत सारी चीजें हैं। तो ये जितनी भी वो हैं आईडीज हैं, ये सारी इसी औरत की है और ये सारी आईडीज ये औरत खुद अकेली औरत ही ये हैंडल करती है। और वैसे भी ये अकेली भी नहीं है, ये शादीशुदा औरत है, ये अपने हस्बैंड के साथ, पति के साथ ही औरत रहती है। तो आप लोग एक बात बताइए कि ऐसी कौन सी शरीफ घराने की औरत होगी या फिर ऐसी कौन सी इज्जतदार औरत होगी जो किसी पराए आदमी पे अपनी नज़रें रखेगी, डोरे डालेगी और उसको ऐसे ऐसे अश्लील अश्लील जो है वो स्टोरियाँ लगा लगा के डालेगी, मैं आपके बिना रह नहीं सकती, मुझसे इंतज़ार नहीं हो रहा है, आप जल्दी मुझसे मिलने आ जाओ, है ना, बहुत सारी चीज़ें। तो तू कौन सा दूध की धुली है भाई, तू Chacha ko Badnam करने चली बड़ी आई, तो पहले खुद को तो साफ कर ले, खुद के ऊपर जो कीचड़ वाले दाग लगे हुए हैं उनको तो साफ कर ले, फिर तो तू Chacha को साफ करने जा, है, बदनाम करने जा। तो ये सारी बात है। और ये ना एक फ्रॉड केस है। फ्रॉड केस मैं बार बार इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मेरे पास कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी भी आई हैं कि भाई ये औरत जो है वो इंस्टाग्राम पे लोगों को ऐसे ही झांसे लेके, झांसे में लेके जो है ना ये उनसे पैसे ऐंठती है, ठीक है, छोटे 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 अमाउंट में ये पैसे ऐंठती है। जब छोटे छोटे अमाउंट पूरे हो जाते हैं तो उसके बाद ये बड़ा हाथ मारती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें भी हैं अपने प्यार के जाल, जाल में फंसा के जो है वो ये ऐसे काम करती हैं। कुछ चीजें हम लोगों के हाथ लग चुकी हैं और आने वाले टाइम में बहुत जल्दी हम लोग इसका भांडा फोड़ने वाले हैं, ठीक है। तो वेट करिएगा उस टाइम तक का। और हाँ, इस तक तो मुझे मैसेज पहुंचाना था कि तू जो इतना बहुत अपने आप को तीस मार खान सोच रही है ना, तो तुझसे बड़े बड़े तीस मार खान यहाँ पे बैठे हैं। और हमारे मतलब माशाल्लाह हमारे सब्सक्राइबर इतने अच्छे हैं ना कि पता नहीं कहाँ कहाँ से ढूंढ ढूंढ के इन्फॉर्मेशन ला के देते हैं हमें कि मतलब मज़ा ही आ गया पूरा। इसका भांडा ही काला चिट्ठा इसका खोल के रख दिया कि ये घटिया औरत है किस उसकी, ठीक है ना। तो ये सारी बातें हैं। इसके अलावा एक दो मैसेज मैंने कहीं पे ये भी पढ़े कि भाई ये बार बार अपने आप को मैसेज में आ, पढ़ा था मैंने कि ये बार बार अपने उसको आ, पता नहीं कहाँ का बताती है ये। और ये हाँ ये भी बता दूं मैं कि ये जो औरत है ना, ये बॉम्बे की ही रहने वाली है, ये मुंबई में ही रहती है, कहीं और नहीं रहती है, मुंबई में ही रहती है। और ये वहीं से बैठ के अपने सारे खेल जो है ये चल रही है। ये ऐसे ही लोगों को ऑनलाइन सोशल मीडिया पर ठगती है ना, ये किसी को अपनी रियल फोटो भेजती है, ये सलमा बानो की ही फोटोज वगैरह उसकी आईडी से उठा के, मतलब जो रियल वाली होगी दुबई में उसी की फोटोज वगैरह उठा के ये भेजती है। ना कभी ये किसी से वीडियो कॉल पे बात करेगी, ना कभी किसी से कॉल पे बात करेगी, कुछ भी नहीं करेगी। और मैं तेरे को चैलेंज देती हूँ, अगर तू मुझे गलत साबित करना चाहती है ना कि मैं गलत बोल रही हूँ तेरे बारे में सलमा बानो मैडम, तो एक काम कर, तू और अपनी जो तेरी तीन चार बेटियां जो जिन जिन का नाम तू गिनाती है ना, उन सबको लेकर के लाइव आ जा, ठीक है। उन सबको बोल कि भाई तू लाइव आओ, तो हाँ मतलब हम लोग तुम तीनों चारों जितने भी लोग हो लाइव आओ इकट्ठे, ठीक है, तब हम मानेंगे कि भाई तुम सच्ची हो। अदरवाइज खैर तुम कितनी सच्ची हो वो चीजें तो हम लोगों को पता चल ही चुकी है, तुम्हारा भांडा बहुत अच्छे तरीके से फूट चुका है यहाँ पे। और भी बहुत सारी चीजें हैं जो मुझे पता लगी हैं और आने वाले टाइम में मैं हो सकता है कि मैं शेयर भी करूं, लेकिन अभी फिलहाल मुझे देखना है इस औरत का रिस्पॉन्स कि मेरी वीडियो देखने के बाद ये अब कैसे रिस्पॉन्स करेगी और क्या बोलेगी, क्या अपनी सफाई देगी, तो वो चीज़ मुझे देखनी है। और चाचा को तो भाई मैं यही कहूंगी कि चाचा किसी भी लफड़े में पड़ने से पहले उन चीज़ों के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आंख मीच के आपने इसके साथ यारी दोस्ती तो कर ली, और इस उम्र में खैर आपको भी ये चीज़ें शोभा नहीं देती भाई कि आप किसी से इस तरह की प्यार मोहब्बत की बातें करो या फिर कुछ इस लेवल तक चले जाओ कि हमारी थर्ड चाची आप बनाने पे तुले हुए हो, पहले ही दो दो हैं औरतें, और ये घटिया औरत पता नहीं कैसी है कि दो दो औरत होने के बावजूद तीसरी बनने के लिए तैयार है मैडम, ठीक है। तो <clears throat> इसी चीज से पता चल जाता है कि भाई ये कितनी मतलब ईमान वाली होगी ये औरत। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये एक फ्रॉड केस ही है। और देखना आने वाले टाइम में आप लोगों को ये सच्चाई भी पता चलेगी कि ये औरत ही नहीं है, ठीक है। क्या पता कौन है कौन नहीं है, और अगर कोई औरत है भी तो मुझे पता नहीं, मतलब अफसोस होता है कि कैसी औरत है, अपने पति को छोड़ के अपने पति आ, मतलब पति को वो करके किसी पराए मर्द के साथ ये सारी बातें करना, ये सारी चीज़ें करना, है ना, ये कहीं से भी किसी भी औरत को शोभा नहीं देती है ये चीज़ें। तो खैर छोड़िए इन सब, अब उसकी लाइफ है भाई, अगर अगली को कोई चाहिए होगा दूसरा बंदा तो फिर वो क्या ही करेगी। लेकिन हमारा चाचा बेचारा फंस गया इसके जाल में। और हाँ एक और बात, वो वीडियो पब्लिक में डाल के, जो चाचा की वीडियो है जो चाचा ने तुझे भेजी थी, वो वीडियो तू पब्लिक में डाल के साबित क्या करना चाहती है कि भाई ऐसी वीडियोस ऐसी क्या है उसमें, क्या गलत है बताओ। विदाउट शर्ट ही वो खड़ा है ना, चाचा विदाउट शर्ट ही खड़ा है। और एक बात मैं बता दूं, अब मैं भी बहुत सारे लोग ये जानते ही होंगे कि ठीक है जेंट्स लोग जितने भी हैं वो घर में ऐसे ही रहते हैं, बिना शर्ट के ही रहते हैं, खासकर रात के टाइम पे जब उन्हें सोना होता है, ठीक है। तो ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती, अपने घर में हर बंदा जो है वो ऐसे ही रहता है। तो इसमें कोई बदनाम करने, हाँ अगर चाचा ने कुछ उल्टी सीधी हरकत की होती या फिर कुछ उल्टा सीधा बोला होता उस वीडियो में, तब तो हम मानते भी कि नहीं यार चाचा ने गलती करी है। बट यहाँ पे मतलब चाचा की गलती मुझे नहीं लगती। वो वीडियो भी वो अपना घर ही दिखा रहा था, इधर उधर दिखा रहा था कि भाई मेरे पास शायद कोई नहीं है या क्या पता किस वजह से वो वीडियो बनाई गई थी, बट उसमें कुछ ऐसा गलत नहीं है जो कि ये औरत दिखाने की कोशिश कर रही है। और ये भी झूठ बोल रही है कि मेरी बेटी को ये वीडियो भेजी थी। जी नहीं, वो बेटी को वीडियो नहीं भेजी थी, वो इन मैडम को ही वीडियो भेजी थी। तो ये बहुत ही चालू और घटिया औरत है, सच झूठ बहुत कुछ बोल चुकी है, अब बोल भी रही है। तो वो वीडियो डालने से कुछ भी शाब-, साबित होता ही नहीं है।
फिलहाल तो मुझे वेट रहेगा इसके मैडम के रिस्पॉन्स का। और भी बहुत सारी बातें मुझे करनी थी, लेकिन अभी मैं जल्दबाजी में हूँ, मेरे माइंड से बातें निकल भी गई हैं, टाइम नहीं है। कल है करवा चौथ और जितनी भी मेरी, आ, बहनें हैं जो करवा चौथ का व्रत रखती हैं उन सबको हैप्पी करवा चौथ। <laughs> तो चलिए जी, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सब अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।